Let's look into the multiplication of matrices. Multiplication कैसे करते हैं? मल्टीप्लाई करने के लिए आप कोई से भी दो मैट्रिसेस बना लें। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ए और मैं यहाँ पे ए बनाता हूँ जनाब वन टू थ्री एंड फोर, और बी बनाता हूँ यहाँ पे फाइव सिक्स एंड सेवन एट, ठीक है। ये दोनों मैं मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ। लेट्स सी हमारे पास जब हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो आंसर किस तरीके से हमारे पास आता है। मैं यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन के बाद डायरेक्टली जो है अपने आंसर लिखूंगा, फिर आपने देखना है कि क्या किस तरीके से चल रहा है। से फॉर एग्जांपल मल्टीप्लाई करना है वन मल्टीप्लाइड बाय फाइव, ये मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, प्लस टू मल्टीप्लाइड बाय सेवन, ठीक है। अगर आप गौर करें तो मैंने क्या किया है, one multiplied by five and then one multiplied by seven, ये कर दिया, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि वन को इन दोनों के साथ मैंने मल्टीप्लाई किया, दोनों क्या हैं ये, ये दूसरे matrix के आई हैट हैं, ठीक है। सो हमने पहला काम ये करना है one multiplied by five and two multiplied by seven. फिर नीचे की तरफ आते हैं, ये जो होगा थ्री मल्टीप्लाइड बाय फाइव होगा and then four multiplied by seven हमारे पास हो जाएगा। हम इस तरीके से लिखते हैं, और सॉरी ये जो पीछे वाला है इसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है लगता है, just one second, this is not like that, this should be like this, sorry for that, थोड़ी सी कंफ्यूजन थी। ओके, मैं भी कहूँ ये टू मल्टीप्लाइड बाय सेवन आना था। ओके, देन हमने इसको मल्टीप्लाई करना है फाइव के साथ और फिर फोर को करना है, ठीक है। अब हम दूसरी साइड पे चलते हैं, three multiplied by five and four multiplied by seven, इनको हम जमा कर लेंगे। सो यूजुअली हम क्या कर रहे हैं, three multiplied by five plus four multiplied by seven, ठीक हो गया। अब ये है क्या असल में, अगर आप गौर करें ये क्या चीज़ है, ये बेसिकली एक वेक्टर को matrix के साथ आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं। यानी कि अगर मैं इसको दिखाऊं तो ये सेम वही चीज़ है कि आपने आई हैट को लिख लिया यहाँ पे फाइव सेवन और इसके ऊपर अपने matrix की ट्रांसफॉर्मेशन लगा रहे हैं which is one two three and four, और इसका जो सोल्यूशन है हमने पहले भी देखा है that is something like five into one three plus seven into two four, ठीक है। अगर आप इसको रिजॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा फाइव इंटू वन यानी कि ये प्लस आपके पास सेवन इंटू टू। तो इस चीज़ को मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है, ये चीज़ मैंने डायरेक्ट लिख दी है। So this is how you can work on matrix multiplication as well. मैं भी आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आ जाएगा seven two jar, sorry seven multiplied by four. So ये एट द एंड हमारे पास इसका आंसर आता है पाँच जमा चौदह, five plus fourteen and fifteen plus twenty eight. This is how you can actually resolve this things, ठीक है। सो मेरे पास मैंने इसी तरीके से इसे लिखा हुआ है और यहाँ पे अगर आप गौर करें तो पहले मैंने जो सिचुएशन मेरे पास है यहाँ पे अगर आप देखें तो पहले आई हैट को मैंने इसके साथ मल्टीप्लाई किया, उसकी वैल्यूज़ यहाँ पे लिख दी। अब मैं करूँगा जे हैट को, ये जो सिक्स एंड एट है और उसकी वैल्यूज़ यहाँ पे लिखूंगा। तो वन मल्टीप्लाइड बाय सिक्स यानी कि लाइक दिस प्लस मेरे पास आएगा second one is two multiplied by eight. ये वही चीज़ है, सिर्फ हमने उठा के इसका मुंह दूसरी साइड पे कर दिया, ठीक है। और फिर हमारे पास आएगा two multiplied by six and four multiplied by eight, sorry three multiplied by six, not two, three multiplied by six plus four multiplied by eight. तो ये एट द एंड जो हमारे पास matrix बनता है ये बनता है उन्नीस, बाईस, तैंतालीस या तैंतालीस एंड फिफ्टी का। सो इस तरीके से आप matrix को मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे matrix को मल्टीप्लाई आपने कर लिया। matrix को मल्टीप्लाई करने के बाद अगर मैं आपको बोलूं कि इसका ट्रांसपोज लें तो आप वो किस तरीके से लेंगे। से फॉर एग्जांपल इस matrix का नाम मैं रख देता हूं सी, यानी कि ए मल्टीप्लाइड बाय बी जब हमने किया ये सी के इक्वल था। सी का जो मेरे पास वैल्यू है वो है उन्नीस, बाईस, फोर्टी थ्री एंड फिफ्टी, ये चार वैल्यूज़ हैं। अब इसका मैं कहता हूँ ट्रांसपोज लेना है, सो आप इस तरीके से सी के ऊपर टी लिख देंगे। अगर ए का लेना है तो ए के ऊपर इस तरीके से आप, अ, जो है टी लिख देते हैं। टी लिखने के बाद सुपरस्क्रिप्ट के ऊपर आप इसको अब रोज़ को कॉलम्स में और कॉलम्स को रोज़ में कर देंगे, यानी कि उन्नीस, बाईस, तैंतालीस, पचास, इस तरीके से ये उल्ट हो जाएगा, यानी कि रोज़ को कॉलम में, कॉलम को रोज़ के अंदर कर देंगे। ये ट्रांसपोज हो गया जो हमने कल भी देखा था। इसी तरीके से हमारे पास जो है ट्रांसपोज के अलावा आपके पास डिटर्मिनेंट भी होता है। डिटर्मिनेंट क्या है उसको हम देखते हैं अब इस लेक्चर के अंदर। और डिटर्मिनेंट समझने के लिए आपको बहुत अच्छी एग्जाम्पल मैं देने वाला हूँ ग्राफ के ऊपर, और इंशाल्लाह आपको वो समझ आएगी।